हाय एवरीवन, आप सभी का स्वागत है SanjeevSiriti के यूट्यूब चैनल में। हाय फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है SanjeevSiriti के यूट्यूब चैनल में। आज के क्लास में हम लोग सीखेंगे involute कैसे निर्माण किया जाता है, how to draw involute. तो देखिए, हर क्लास में हर वीडियो में आप लोग को अलग अलग मेथड से सिखाए हैं। इस मेथड में आप लोगों को सिखाएंगे सर्किल मेथड के थ्रू। इसके पिछले क्लास में हम लोगों ने सीखा था वर्गाकार विधि के थ्रू, और एक सीखे थे जी हम लोग त्रिभुजाकार विधि के थ्रू, यानी त्रिभुजाकार विधि के द्वारा और वर्गाकार विधि के द्वारा कैसे involute का निर्माण किया जाता है। इस क्लास में हम लोग सीखेंगे यानी वृत्ताकार विधि द्वारा कैसे हम लोग सर्किल का निर्माण करेंगे। तो क्वेश्चन सॉरी इन्वॉल्यूट वृत्ताकार विधि द्वारा कैसे involute का निर्माण करेंगे। क्वेश्चन है draw an involute of a circle of आपका 40 mm diameter, also draw normal and tangent at any point on the curve. यानी बोल रहा है एक involute का निर्माण किए जिसका डायमीटर कितना है 40 एम एम, और, और उसका बोल रहा है इसमें ड्रॉ करना है क्या नॉर्मल और टेंजेंट लाइन, किसी भी पॉइंट पे एक नॉर्मल और टेंजेंट लाइन शो कर देना है। तो सबसे पहले तो हम लोग देखेंगे स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले एक चीज़ पॉइंट समझ लीजिए, यहाँ पे डायमीटर का वैल्यू कितना दिया 40, तो हमारा आर बराबर क्या होगा, तो हम जानते हैं डी बाई टू होता है, तो ये आपका 20 क्लियर हुआ। तो 20 एम एम का हम लोग यहाँ पे कंपास में दूरी भर लेंगे, और दूरी भरने के बाद यहाँ से क्या करेंगे, एक सर्किल हम लोग शो कर देंगे। क्लियर हुआ। Then circle show करने के बाद इस सर्किल को हम लोग 8 पार्ट में बांटेंगे जी। तो कैसे बांटेंगे तो ध्यान से देखिए। सबसे पहले तो इसको हम लोग 4 भाग में बांट दे रहे हैं। 4 भाग में बांटने में हमको कोई परेशानी नहीं होगी। <clears throat> इतना क्लियर हुआ। अब देखिए इसमें फॉर्मूला होता है आपका 8 या 12 भाग में बांटना होता है। इस टाइप से इस वृत्ताकार विधि द्वारा जब involute का निर्माण कीजिएगा तो देखिए इसके पिछले क्लास में हम लोगों ने 12 पार्ट में भी बांट के बताया और 8 पार्ट में भी बताएंगे, लेकिन इसमें नॉर्मल और टेंजेंट लाइन का जिक्र है तो इसलिए आप लोग को यहाँ पे हम लोग 8 पार्ट में बांट के बताएंगे। क्लियर हुआ। तो हम जानते हैं 300 टोटल एक पॉइंट पे कितना डिग्री होता है जी, 360 डिग्री। तो इसको कैलकुलेट कीजिए 8 पार्ट में, तो प्रत्येक एंगल कितना 45 डिग्री का आएगा जी। तो यहाँ पे चांदा रखेंगे, चांद की सहायता से हम लोग, या चाहते कंपास की भी सहायता से आसानी से आप कर सकते हैं। तो 45 दूना 90 आपका तो ये देखिए आपका, और फिर यहाँ से भी हम लोग सेम प्रोसेस क्लियर हुआ। ये वाला हमारा आठ पार्ट में बट गया जी, ये वाला हमारा सेवन और ये आपका एट। अब देखिए इसी पॉइंट को हम लोग पी के भी नाम से जानते हैं। किस नाम से जी? इसको हम लोग पी पॉइंट, इस पॉइंट को पी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ से हम लोग एक लाइन शो करेंगे जी, एक यहाँ से पी पॉइंट से एक स्पर्श रेखा का निर्माण किए करेंगे। तो ये क्या कीजिए, यहाँ से SET-SQUARE रख के और आप यहाँ से एक लाइन इस तरह से शो कर देंगे। क्लियर हुआ। देन शो करने के बाद इतना ये लाइन कहाँ तक जाएगी, यानी इस लाइन में से हमको कितना यूज है, तो आप लोग कैसे कैलकुलेट कीजिएगा। तो उसके लिए एक फार्मूला होता है जी पाई डी। तो पाई का वैल्यू कितना होता है three point one four into D का वैल्यू कितना है चालीस। तो इसको कैलकुलेट कीजिएगा, इसको गुना करेंगे तो टोटल आएगा एक सौ पच्चीस पॉइंट छः एम एम। तो कंपास ये यहाँ पे SET-SQUARE लेंगे और एक सौ पच्चीस यानी एक सौ बीस पाँच पच्चीस एक छब्बीस यहाँ पे। तो हम लोग इसको हम लोग ये आपका पी है ये, तो इसको भी हम लोग चाहे इसको रहने देंगे, अभी अभी कुछ नहीं करेंगे। इतना समझ में आया? यानी यहाँ तक हम लोग क्या किए जी, मार्किंग कर दिए। इसका टोटल लेंथ कितना है जी, एक सौ पच्चीस पॉइंट छः एम एम है यहाँ से। अब ध्यान से देखिएगा, ये सर्किल को जितना पार्ट में बांटा जाता है, अगर आठ पार्ट में बांटे हैं तो पी से लेके और ये जो रेखा है यहाँ पे, हम इसको भी कितना पार्ट में बांटेंगे, आठ पार्ट में। अगर इसी को हम लोग अगर इसी को बारह भाग में बांटे रहते तो यहाँ पी से लेके ये जो रेखा थी हमारा कितना बारह भाग में बांटते। तो सबसे पहले इसी को बांट लीजिए, तब उसके बाद ये हर पॉइंट से स्पर्श रेखा खींचेंगे जी। तो ध्यान से देखिए, ये टोटल एक सौ पच्चीस पॉइंट छः है, तो इसको आठ पार्ट में बांटिएगा तो यहाँ पे भाग दे दीजिए इसको। तो टोटल भाग देने पे तो हमारा फाइनली इसको डिवाइड कीजिए तो पंद्रह पॉइंट छः आएगा। तो यहाँ से हम लोग मार्किंग कर लेंगे, दस पाँच पंद्रह यानी साढ़े पंद्रह दूना तीस एक इकतीस, इस तरह पैंतिया पैंतालीस, पैंचों का साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर, पैंछक नब्बे और पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच। तो इस तरह हम लोग तो इतना तक हमारा क्या हुआ जी, तो ये वाला हम यहाँ पे इसको हम लोग एक, इसको हम लोग दो, ये वाला तीन, ये चार, ये पाँच, छः, सात और ये आपका फाइनली आठ। तो आठ पार्ट में हम इसको बांट दिए जी प्रॉपर। अब देखिए अब अगले स्टेप में क्या करते हैं, ये जो भी एक दो तीन जिस तरह हम लोग ये पी से एक स्पर्श रेखा खींचे, उसी तरह हम लोग यहाँ से एक से भी हम लोग स्पर्श, स्पर्श रेखा का हम लोग निर्माण करेंगे। ये देखिए ये एक पॉइंट से देख रहे हैं ना जी कैसे हो रहा है ये वाला। अब सेम प्रोसेस यहाँ पे दो पे रखिए और इसको यहाँ से इस तरह से, उसके बाद ये तीन से काम करेंगे। तो ये वाला यहाँ से इसको तीन से हम लोग क्लियर हुआ। इसी तरह देखिए हर पॉइंट से यहाँ पे एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, इस तरह सभी पॉइंट से हम लोग स्पर्श रेखा बारी बारी से निर्माण कर लेंगे। देखिए यहाँ पे ये जब निर्माण कीजिएगा तो प्रॉपर ध्यान में रख के ही करेंगे जी। उसी तरह यहाँ पे है, इसको एक दूसरे के सीख में रखने के बाद यहाँ से देन उसके बाद ये वाला प्रोसेस है। तो ये फाइनली क्या हुआ जी, हम लोग सभी पॉइंट से क्या कीजिए स्पर्श लाइन का निर्माण कर चुके हैं। देन इतना करने का बाद यहाँ पे कंपास की आवश्यकता पड़ेगी और कंपास में दूरी भर ये पी से लेके वन का दूरी, यहाँ पे जो भी दूरी है देखिए ये पी से लेके वन का दूरी हो गया और इसी को वन पॉइंट पर रखेंगे वन पे, और यहाँ पे हम लोग मार्किंग करेंगे। तो ये जो मार्किंग किए इस पॉइंट को हम लोग पी वन के नाम से जानते हैं। उसी तरह पी सी लेके टू का दूरी और टू पे रखेंगे और इसको हम इस पॉइंट को पी टू के नाम से जानते हैं। अब पी से लेके थ्री का दूरी कंपास में भरेंगे और ये कहाँ रखेंगे थ्री पे, और थ्री पे रख के थ्री से जो स्पर्श रेखा है जी वहाँ पे, तो इसको हम लोग पी थ्री के नाम से जानेंगे। देन उसके बाद पी फोर और फोर पे रख के यहाँ से अब ये हमारा पी फोर, उसके बाद यहाँ से पी फाइव और उसके बाद फाइव वाला ये है पॉइंट, तो ये पी फाइव, उसके बाद पी से लेके सिक्स का दूरी, यानी पी से लेके छः का दूरी ले लिए कंपास में, और लेने के बाद यहाँ से छः नंबर कौन सा है ये, तो यहाँ से पी सिक्स, उसके बाद पी से लेके सेवन का दूरी कंपास में भरिए और उसके बाद सेवन हमारा ये है तो पी सेवन, और आपका आपका ये तो हमारा फाइनली पी एट हो ही गया। क्लियर हुआ? ये जो भी हम लोग मार्किंग ट्रेस किए हैं ये सबको फ्रेंच कर्व की सहायता से एक दूसरे से मिलाएंगे जी। इस तरह देखिए ध्यान से इसको देख के इस तरह प्रॉपर देख के मिलाएंगे जी। यहाँ पे ये जो तीनों पॉइंट है ये नहीं मिल रहा है तो डायरेक्ट आप यहाँ से इसको मिला दीजिए और देन इसको ऐसे मिलाइए। उसी तरह पी टू से पी थ्री को ये वाला, उसके बाद पी थ्री से पी फोर को, पी थ्री से पी फोर, अब पी फोर से पी फाइव को। क्लियर हो रहा है जी? तो ऐसे करके हम सबको स्टेप बाय स्टेप अब पी फाइव से लेके पी सिक्स, उसी तरह पी सिक्स से लेके पी सेवन को ऐसे करके, उसी तरह पी सेवन से लेके पी एट इसको देखिए ये जैसे यहाँ पे कवर नहीं आ रहा है ये वाला पॉइंट यहाँ पे, तो हम इसको फ्री हैंड भी आसानी से मिला सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्लियर हो रहा है जी? इसको हम आसानी से बिल्कुल यहाँ से मिला सकते हैं। तो क्लियर हुआ? तो ये तो हमारा क्या हुआ जी, ओनली फॉर ये इन्वॉल्यूट बन के, इन्वॉल्यूट कर्व बन के रेडी हो गया। लेकिन इसमें क्या बोला है, also draw normal and tangent at any point on the curve, यानी इस कर्व पे कहीं भी एक पॉइंट लेके हम लोग क्या करेंगे जी, normal and tangent line show करेंगे। तो हम देखिए हम आप लोगों के लिए यहीं पे एक पॉइंट ले रहे हैं जी, और देन ये पॉइंट लेने के बाद यहाँ से ये जो पॉइंट है ना जी, यहाँ से इसको और एक दूसरे को यहाँ से सेंटर लाइन से हम इसको शो करेंगे।
या नहीं तो हम इसको और इधर से बनाते हैं। जैसे एक यहीं पे हम लोग लाइन लेते हैं जी, एक पॉइंट, और यहाँ से हम लोग एक लाइन ऐसे शो कर दिए। क्लियर हुआ? देन ये वाला जो सब जब शो कर दिए तब यहाँ से देखिए इसको, देन इसको शो करने का यहाँ से देखिए ये पॉइंट जो है यहाँ से हम लोग ये यहाँ से एक स्पर्श लाइन शो कर देंगे, जो इसी लाइन का नाम हम लोग क्या कहते हैं जी, तो नॉर्मल। इसको हम लोग नॉर्मल लाइन के नाम से जानते हैं। अब देखिए, अब ये जो हम बेस लिए हैं ना जी, इसको रखते हुए यहाँ से हम लोग यानी 90 डिग्री का एंगल यहाँ पे शो करेंगे। कितना डिग्री का जी, 90 डिग्री का एंगल शो करते हुए इस पॉइंट पे हम लोग आगे की तरफ यहाँ से कर्व हम लोग शो करेंगे। क्लियर हुआ जी? ये वाला यानी यहाँ पे आपको कितना 90 डिग्री का एंगल आपका होना चाहिए। और ये वाला जो रेखा है ना, ये वाला जो लाइन हमारा बना, इसी को हम लोग टेंजेंट लाइन के नाम से जानते हैं। क्लियर है? तो ये नॉर्मल हुआ और ये टेंजेंट लाइन, ये फाइनली क्या हमारा बन के रेडी जो ये एम हो गया, ये यानी मिडिल पॉइंट हुआ जी, ये वाला नॉर्मल हो गया। क्लियर हो रहा है जी? चाहते तो इस रेखा को आप आगे की तरफ भी इधर भी आप आसानी से बढ़ा सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो फाइनली क्या हुआ हमारा, ये इन्वॉल्यूट कर्व भी बन गया और इसमें नॉर्मल और टेंजेंट भी लाइन शो हो गया। तो ओके फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट अगले क्लास में इसी तरह का और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर। अगर आप लोगों के पास कोई ऐसा क्वेश्चन हो जिसको, जिसका सॉल्यूशन आप लोगों को बनाने में प्रॉब्लम हो रहा है तो मेरे पास कमेंट कीजिए, उसका ज़रूर रिप्लाई दिया जाएगा। और इसका चाहते हैं तो यहाँ पे ये जो है ना जी, इसका डायमेंशन भी यहाँ पे शो कर सकते हैं, ये वाला, या न भी कीजिएगा कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर नेक्स्ट अगले क्लास में इसी तरह का और भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन लेकर।